आपने भी ऑर्डर किया होगा sk jha का जो ntpc all shift में जितना भी क्वेश्चन आया था उसका जो बुक लॉन्च किए थे तो आपने ऑर्डर किया होगा, लेकिन बहुत सारा प्रॉब्लम था और बुक नहीं आ पा रहा था, तो मैंने फाइनली उस प्रॉब्लम को सोल्व कर लिया और मेरा बुक जो है आ चुका है। तो चलिए मैं दिखाता हूँ कि बुक कैसा है और आपका अगर बुक नहीं आया है तो आपको क्या करना पड़ेगा उसके लिए, तो मैं तरीका भी बता दूंगा और आपका बुक आ भी जाएगा, उसमें कोई परेशानी नहीं होगा। तो हम सबसे पहले बुक को देखते हैं कि ये बुक कैसा है। वाओ, इट्स अमेजिंग, बिल्कुल बिल्कुल लुकिंग तो बहुत मस्त है। और बुक को जब ओपन करते हैं तो आप देख पा रहे होंगे ये सामने का जो लुकिंग है कितना मस्त लुकिंग है। और इसको ओपन करते हैं, यहाँ पे देख पा रहे हैं लिखा हुआ है ntpc CBT 1 TCS original question। और इसमें सारे के सारे जो ntpc का CBT 1 है उसमें जितने भी पेपर आए हुए थे क्वेश्चन, वो सारे के सारे क्वेश्चन हैं, शिफ्ट वाइज हैं, जैसा लिखा हुआ है वैसा होना चाहिए। तो मैं देखता हूँ क्या रियली ऐसा है, अगर ऐसा होगा तो फिर तो मज़ा आ जाएगा। तो चलिए हम ओपन करते हैं और ओपन जैसे ही करते हैं, ओ हो हो हो, क्या मस्त लुकिंग है। तो वही फ्रंट वाला पेज है यहाँ पे। अब इधर ओपन किया तो इधर भी, इधर देखने को क्या मिल रहा है, बिल्कुल अच्छा से। यहाँ पे ntpc CBT 1, shift 1, shift 2, यानी डेट वाइज सारा का सारा डेट वाइज मिल रहा है। हाँ मिल रहा है बिल्कुल डेट वाइज। चलिए मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाऊं। ये देखो, ये देखो कंटेंट है, ये कंटेंट है, ये कंटेंट है, देख लीजिए ये सारा का सारा शिफ्ट वाइज है, ठीक है। ये था कंटेंट। और इधर भी पूरा का पूरा कंटेंट ही पड़ा हुआ है, ये पूरा का पूरा कंटेंट पड़ा हुआ है। और आगे मैं देखूं तो ये लास्ट कब तक का है, लास्ट अगर मैं देखूं कहाँ तक का है तो लास्ट इसमें जो है आपका 31 जुलाई, ओहो हो, नो डाउट इसमें 31 जुलाई तक का आपको यहाँ पे पेपर है। और एक जगह आपके लिए सारा कलेक्शन ये पीटी है और वो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सारा का सारा क्वेश्चन है एंड आंसर है। तो बेटर रहेगा कि आपने अगर ऑर्डर किया है तो मंगवा लीजिए, अगर कोई परेशानी है तो आ, उसको सोल्व कैसे करना है मैं वो भी बता देता हूँ। देखिए आपने जहाँ पे ऑर्डर किया है तो शॉप डे पर ऑर्डर किया है तो शॉप डे पर जाके आपको करना क्या है, चलिए मैं आपको यहाँ पे प्रोसेस ही इसमें इंक्लूड कर देता हूँ, आप उसको देख लेना। और फिर सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको जाना है गूगल में और गूगल में जाने के बाद आपको सर्च करना है शॉप डे। क्या सर्च करना है, शॉप डे। शॉप डे जैसे ही सर्च करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे लिखा हुआ होगा शॉप डे। आप यहाँ पे करेंगे क्लिक।
और shopday पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया इंटरफेस आएगा। आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, आपके सामने भी एक नया इंटरफेस आता होगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि जो आपका सबसे नीचे वाला जो सेक्शन है, यहाँ पे मेनू लिखा हुआ है, ठीक है। आप इस मेनू पे क्लिक करेंगे और जैसे इस मेनू पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे चार चीज़ें देखने को मिलेगा। उन चारों से आपको कोई मतलब नहीं है, लेकिन एक से मतलब है, वो है ऑर्डर ट्रैकिंग, ठीक है। ऑर्डर ट्रैकिंग पे आपको जाना है और ऑर्डर ट्रैकिंग पे जाने के बाद क्या करना है, आपको क्लिक करना है पहले। और क्लिक जैसे ही करेंगे तो यहाँ पे आपको एक कॉन्टैक्ट नंबर मिलेगा। आप देख पा रहे होंगे आपको यहाँ पे एक कॉन्टैक्ट नंबर है जो कि शो हो रहा है, वो ये है, वो ये वाला है, ठीक है। आप इस पे क्या करेंगे, सुबह नौ बजे से लेके शाम के छः बजे तक किसी भी बीच में आप इस पे कॉल करेंगे और कॉल करने के बाद आपसे आपका जो ऑर्डर नंबर है, ऑर्डर नंबर पूछा जाएगा, ईमेल आईडी पूछा जाएगा और फ़ोन नंबर पूछा जाएगा। आप उनको बता देंगे और आपका अगर अभी तक फंसा हुआ है, बुक नहीं आया है, तो वो बुक आपका आ जाएगा। तो आप बस यही करना, ठीक है, और आपका ये प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगा। इसके बावजूद भी अगर नहीं हो पा रहा है तो आप हमें कमेंट करके बताइएगा। उसके बाद फिर आप यहाँ पे अपना ऑर्डर नंबर डाल सकते हो एंड फिर यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस डाल सकते हो और वो डाल के जो है आप देख सकते हो कि बुक कहाँ पे आया। और ये ये प्रॉब्लम जैसे ही सॉल्व करेंगे तो आपका तीन से चार दिन के अंदर बुक आपके घर पे पहुँच जाएगा। तो चलिए, धन्यवाद।